नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, भक्त शिरोमणि मीरा ने एक अद्भुत बोल है कि पायो जी मैंने नाम रतन धन पायो, खर्च न होवे चोर न लेवे, दिन दिन बढ़त सवायो, पायो जी मैंने नाम रतन धन पायो। मित्रों साथियों, हमारे हृदय में नाम रूपी रतन धन विराजमान है और उस नाम रूपी रतन धन की जो धारा है, आनंद की जो धारा है, वो हृदय के भीतर में बह रही है और यही वो स्थान है जहां हमें बनाने वाला स्वयं विराजमान है। ज्ञान के द्वारा उस दिव्य धारा का अनुभव कैसे हो, ये गुरु महाराज जी सिखाते हैं। हमें अपनी हृदय की तृप्ति के लिए इस ज्ञान रूपी अमृत की तलाश करनी चाहिए। गुरु महाराज जी मिले और तलाश पूरी हुई तो मेरा प्रणाम, नहीं तो daati maharaj आपके साथ हैं, उनकी कृपा से वहां ले जा सकता हूं जहां वो आनंद की धारा बह रही है। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, 15 मई 2022 का राशिफल और पंचांग। राशिफल पर आऊं उससे पहले पंचांग। सूर्य ने राशि परिवर्तन कर दिया और सूर्य की राशि परिवर्तन का 12 राशियों पर क्या प्रभाव रहेगा, वीडियो gurumantra with daati maharaj पे, इसे जरूर दें। बात करते पंचांग की। वैशाख शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी, विक्रम संवत 2079, ज्येष्ठ मास की दो प्रविष्टि, शक संवत 1944, वैशाख 25, तद अनुसार रविवार 15 मई 2022, सूर्यकालीन तिथि चतुर्दशी, तिथि का समाप्ति काल दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट, अगली तिथि पूर्णिमा। सूर्यकालीन योग वातिपात योग है और योग का समाप्ति काल सुबह नौ बजकर उनचालीस मिनट, अगला योग वारियन होगा। सूर्यकालीन करण वणिज करण है, करण का समाप्ति काल दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट, अगला करण वृष्टि होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र स्वाति नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी राहु है और समाप्ति काल दोपहर तीन बजकर पैंतीस मिनट, अगला नक्षत्र विशाखा होगा। नक्षत्र स्वामी बृहस्पति, यानी चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण करेगा। चंद्रमा तुला राशि में है। आज रविवार का दिन है, सूर्यदेव का दिन है, भास्कर का दिन है भाई, जीवन की आधार और प्राण आधार का दिन है। बहुत से लोगों ने कई बार मुझसे कहा से हमारा आत्मबल बहुत कमजोर है, हम बात करते करते लड़खड़ा जाते हैं, विश्वास कम है, अपने पर विश्वास नहीं होता है, पैर कांपने लगते हैं, वर्चस्व नहीं है, परिश्रम और मेहनत के अनुरूप सफलता नहीं है। हमारे घर में हमारी कोई बात नहीं सुनता है, ऑफिस में हमारी कोई बात नहीं सुनता है, हमारी जो क्षमता है उसके आधार पर हमें वो फल नहीं मिलता है। मित्रों, आज रविवार का दिन है और आज के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत उगते हुए सूर्य के सामने खड़े रहिए। जब सूर्य बाहर निकल रहा हो, लाली माली लोटे में जल, जल में थोड़ा सा रोली, गुलाब की पंखुड़ियां, श्रद्धापूर्वक इस लोटे को अपने हाथ में लेकर उगते सूर्य को निहारिए और निहारते हुए ओम हिरण्यगर्भाय नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः इस मंत्र का 27 बार जाप करके ये जल का अर्घ्य सूर्य को दे दीजिएगा। अब कुछ दिन करके देखिएगा, रविवार के दिन हर कष्ट हर परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। बहुत से मित्र कहते साहब सुकून नहीं है, शांति नहीं है। सुकून और शांति में हमारा दिन बीते, हम क्या उपाय करें? लोगों का भला सोचिए ना, लोगों की खुशी सोचिए ना। जो व्यक्ति दूसरों का भला और दूसरों की खुशी सोचता है उसके जीवन में सदा खुशी और सदा भला होता है। और आप चाहते हैं कि सुकून और शांति, वैभव, बरकत, बचत, तो आज के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म निवृत्त स्नान उपरांत सूर्य उदय के बाद लाल कपड़े में श्रद्धानुसार या 900 ग्राम गुड़ और 900 ग्राम गेहूं बांधिए और ये गुड़ और गेहूं किसी गरीब निर्धन जरूरतमंद व्यक्ति को दान में दे करके देखिएगा, कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिल जाएगा। नमो नारायण, नमो नारायण, नमो नारायण। आज की ग्रह योगायोग जिसके आधार पर मैंने 15 मई 2022 का राशिफल लिखा वो इस प्रकार है। प्रातःकालीन लगन वृषभ लगन, यानी सूर्यदेव ने राशि परिवर्तन किया है। सूर्यदेव शुक्र की राशि वृषभ में प्रवेश किए हैं, बुध के साथ संचरण करेंगे। तो सूर्यदेव और बुधदेव वृषभ राशि में संचरण कर रहे हैं। चंद्रदेव केतुदेव तुला राशि में, मंगलदेव और शनिदेव कुंभ राशि में, बृहस्पति देव और शुक्रदेव मीन राशि में और राहुदेव मेष राशि में। यह है ग्रहों का संचरण। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट तक रहेगा। अवधि है चौवन मिनट और यह चौवन मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक लाभ लेना उसे अभिजीत मुहूर्त में करिए और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि विष्णु को बहुत प्रिय है। आज की और तीन शुभ मुहूर्त है, लाभ का चौकड़िया, अमृत का चौकड़िया और शुभ का चौकड़िया। लाभ का चौकड़िया सुबह आठ बजकर चौवन मिनट से लेकर दस बजकर छत्तीस मिनट तक रहेंगे। अमृत का चौकड़िया प्रातः दस बजकर छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा और शुभ का चौकड़िया दोपहर एक बजकर उनसठ मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर इकतालीस मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है वो शाम साढ़े चार बजे लेकर छह बजे तक। राहु काल को शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी और मर्जी आप। यात्रा दक्षिण दिशा की शुभ मानी गई है और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व मीठा पान चबाते हुए यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। पंद्रह मई आपका जन्मदिन या फिर आपकी शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव के श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। पंद्रह मई आपका जन्मदिन, एक और पांच को जोड़ेंगे तो अंक आएगा छह।
यानी जिनका जन्म 15 मई को होता है उनका मूलांक होता है 6 और उनके जीवन में अंक 6 का कहीं ना कहीं विशेष प्रभाव रहता है। मूलांक 6 पर का जो स्वामी ग्रह है वो शुक्रदेव है और मूलांक 6 पर शुक्रदेव का प्रभाव होने के कारण आप एक उदार और नम्र स्वभाव के व्यक्ति हैं। संगीत में, कला में, गायन में, नृत्य में, फिल्म इंडस्ट्री में, लेखन में, कला के क्षेत्र में आपकी विशेष रुचि होगी। आप आर्थिक रूप से संपन्न लोगों में गिने जाएंगे। आर्थिक पक्ष हमेशा आपका मजबूत रहे। आर्थिक समस्याओं की कम कम आपको सामना करना पड़ेगा। आप विलासितापूर्ण जीवन, राजा के समान जीवन जीना पसंद करते हैं। आप खान पान के बड़े शौकीन हैं। आप दूसरों के प्रति, प्रति बहुत जल्दी आकर्षित हो जाते हैं या बिना सोचे समझे किसी के प्रति आकर्षित हो जाना आपके लिए बड़ा नुकसानदायक रहता है। आपको अपने आसपास हमेशा नए चेहरे चाहिए और यही आपकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और इसी के कारण आपके जीवन में हमेशा तनाव, उठापटक और परेशानी रहती है। 1, 3, 4, 6 ये मूलांक के व्यक्ति आपके लिए अच्छे मानेंगे। ये कुछ बातें थी जो बहुत जरूरी थी मुझे आपके बारे में बताना। और 15 मई आपका जन्मदिन या फिर शाद-, शादी की सालगिरह है, ये उपाय पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें और अगर आपका जन्मदिन तो आप खुद इस उपाय को करें। आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक महादेव का स्मरण करते हुए व्रत का संकल्प लीजिएगा। सोमवार का श्रद्धापूर्वक व्रत करिए। श्रद्धापूर्वक लोटे में जल ले, उसमें थोड़ा सा लाल चंदन, उसमें थोड़े से लाल फूल, थोड़े से अक्षत और दुर्वा डाल दीजिए और उगते हुए सूर्य को प्रणाम करिए। ओम घृणी सूर्याय आदित्याय नमः, ओम सवित्रे नमः, ओम हिरण्यगर्भाय नमः। जो भी मंत्र अच्छा लगता है श्रद्धापूर्वक जाप करते उगते हुए सूर्य को प्रणाम करिए, प्रार्थना करिए और व्रत का संकल्प लीजिए। आज आपका व्रत है, आपको भूमि शयन करना चाहिए, नमक का सेवन नहीं करें। श्रद्धापूर्वक अपने इष्ट का पूजन करिए। किसी गरीब को भोजन कराने के बाद मीठा भोजन करें, नमक का सेवन नहीं करें। ये हर रविवार को करें और साल भर करें, कष्ट परेशानियां दुखों से छुटकारा मिल जाएगा। नमनायन बात करते हैं ज्योतिष में सूत्रों। 12 भाव और 12 भाव में 12 खजाना है आपके। चौथा भाव आपका प्लेजर है, आपकी खुशी है, आपकी माता है, आपकी चल अचल संपत्ति है, आपकी जमीन जायदाद है, आपका भूमि है, आपका वाहन है, आपका हृदय भी वही है। और जन्म कुंडली के चौथे भाव में सूर्य विराजमान हो या जातक की जन्म कुंडली में चंद्रमा पीड़ित हो, क्योंकि चौथे भाव की कालपुरुष की कुंडली का कारक, चौथे भाव का कारक चंद्रमा भी है, तब भी सूर्य विराजमान हो या चंद्रमा पीड़ित हो, कई बार मैंने देखा कि हृदय को लेकर, हार्ट को लेकर, हाई बीपी को लेकर, लो बीपी को लेकर बहुत सी परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। ऐसी अवस्था में हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म निर्दोष स्नान उपरांत महादेव के मंदिर में जरूर जाए, भगवान महादेव के दर्शन करें, भगवान शिव के शिवलिंग पर गाय का कच्चा दूध अर्पित करें और उगते हुए सूर्य को जल जरूर अर्पित करें। कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमन बात करते हैं आपके राशिफल की, और ये राशिफल आपकी नाम राशि, आपकी जन्म राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों का भी है, महिलाओं को भी है, बुजुर्गों के, बच्चों के, और सबसे पहले मेष राशि की। मेष राशि वालों के लिए चंद्रमा सप्तम भाव में संचरण करा और आज चंद्रमा बृहस्पति और राहु के नक्षत्रों में संचरण करा। समय अनुकूल है, सितारे आपके पक्ष में करवट ले रहे, सफलता का दौर है, रुकावटें दूर होगी, मसले हल होंगे, अपनों का साथ मिलेगा, जीवन साथी का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा, नौकरी और व्यवसाय में अनुकूलता आएगी और साझेदारी कार्य में सफलता मिलेगी, धन लाभ के अवसर प्राप्त होंगे, बेवजह की उलझने और परेशानियों में राहत मिलेगी, कानूनी मुद्दों में आप विजय होंगे, शुभ चिंतकों और मित्रों का सहयोग मन को प्रसन्न करेगा। आप विद्यार्थी हैं तो छात्रों का मन पढ़ाई में लगेगा, उन्हें सफलता मिलेगी, मेहनत का पूर्ण फल प्राप्त होगा, अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। क्या करें, कारोबार में नई कार्यशैली को अपनाना गुनाह नहीं है, हो सकता है आपको लाभ मिले, इस पे थोड़ा सा काम करिएगा। क्या ना करें, व्यर्थ की शंका मन में न पाले। शुभ अंक सात, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। मेष राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक हनुमान जी का पूजन और किसी भी हनुमान जी के मंदिर में लाल चंदन अर्पण करना बड़ा शुभ रहेगा, भेंट स्वरूप। नमन बात करते हैं वृषभ राशि, छठे भाव में चंद्रमा, छठे भाव में चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण करना समय उत्तम है। आज आप महत्वपूर्ण जिम्मेदारी को निभाने में सफल होंगे, विरोधी आपके सामने नतमस्तक होंगे, नौकरी के क्षेत्र में उन्नति के अवसर मिलेंगे, वर्चस्व में बढ़ोतरी होगी, बॉस, अधिकारी वर्ग या सहकर्मी आपकी कार्यशैली से प्रभावित और प्रशंसित रहेंगे, आपका इंक्रीमेंट हो सकता है। यदि कोई कानूनी मसला है तो रिजल्ट आपके पक्ष में रहे। लोन संबंधी कोई मामला है तो सफलता मिलेगी, कर्जा मिल सकता है, कर्जा छूट भी सकता है। आप विद्यार्थी और आप युवा हैं तो आपके सुख और सौभाग्य में वृद्धि होगी, कहीं न कहीं अच्छी प्रगति के अवसर मिलेंगे, संदेह और परेशानियां खत्म होगी, शिक्षा और नौकरी में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। क्या करें, आवश्यकताएं आविष्कार की जननी है भाई, अपनी आवश्यकताओं के अनुसार आज चीजें होगी और सफलता भी मिलेगी। क्या ना करें, दूसरों के कार्य में दखल अंदाजी ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। वृषभ राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत आज नौ वर्ष की कम आयु की कंजकों को दही या किसी सफेद वस्तु का दान देना अति उत्तम और लाभकारी रहेगा। नमन। और बात करते हैं मिथुन राशि, पंचम भाव में चंद्रमा, पंचम भाव में चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना ये करें कि धन चाहिए, कामों में सफलता चाहिए, व्यवसाय में लाभ चाहिए, परिवार में सुख शांति चाहिए, वर्चस्व चाहिए, तो स्व अवलोकन करें। संवाद शैली के प्रति संवेदनशील रहिए। किसी से बात करते समय शब्दों का चयन सम्मानपूर्वक होना चाहिए। सब कुछ मिलेगा आप जो आज आपको चाहिए, जो मिलेगा आपकी वाणी की शालीनता से मिलेगा। धन की प्राप्ति होगी, कारोबार में सफलता होगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, लेकिन संतान की शिक्षा को लेकर, संतान के जीवन को लेकर चिंतित वातावरण नजर आ रहा है। संतान पर ध्यान देना होगा। खान पान के प्रति नियमित रहना होगा। पेट संबंधी परेशानी आपको परेशान कर सकती है, इस पर भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, खिलाड़ी हैं, कलाकार हैं, तो आपको अपने क्षेत्र में अच्छा हुनर दिखाने का सुअवसर प्राप्त होगा। क्या करें? अपनी मेहनत पे भरोसा करें। क्या ना करें? महत्वपूर्ण कार्य में किसी अनजान व्यक्ति को भागीदार न बनाए। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत देने मिथुन राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत कसूरी मेथी किसी गरीब निर्धन विधवा स्त्री को दान में देंगे, बड़ा शुभ लाभ प्राप्त होगा। नमन। और बात करते हैं कर्क राशि, चतुर्थ भाव में चंद्रमा, चौथे भाव में चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय प्रतिकूल है। जमीन जायदाद, भूमि, वाहन या मकान या गाड़ी बेचना और खरीदना दोनों ही सावधानी पूर्वक नहीं किया तो मोटा नुकसान हो सकता है। आज व्यर्थ के विवादों को टालने का प्रयास करें, अपनों के साथ विवाद नहीं हो, ये मेहनत और ये परिश्रम आपको करना पड़ेगा। इच्छित कार्य न बनने से तनाव रहेगा, धनहानि का योग है, माता के स्वास्थ्य को लेकर चिंता है और मान सम्मान की भी चिंता है। विद्यार्थियों के लिए शिक्षा संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, व्यर्थ का दोषारोपण का भी भय है और आर्थिक कष्ट है, सावधानी अपेक्षित है। क्या करें? वाणी और व्यवहार की अनुकूलता बना के रखें। क्या ना करें? आज पूंजी निवेश ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग हल्का क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में केवल पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत कर्क राशि वालों। आज प्रातःकाल नित्य क्रम स्नान उपरांत दूध से बनी मिठाई नौ वर्ष की कम आयु की कन्याओं को बांट के देखेगा, कष्टों में कमी आएगी। नमनन बात करते हैं सिंह राशि, तीसरे भाव में चंद्रमा और तीसरे भाव में चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण करा है। समय अनुकूल है, सितारे पूर्णता लाभ और सफलता का संकेत रहे, इच्छित कार्य पूर्ण होंगे। देश विदेश से कारोबारी संबंध बनेंगे, रुका हुआ धन प्राप्त होगा, सुख के साधनों में वृद्धि होगी, मित्रों और भाई बंधुओं का सहयोग प्राप्त होगा और लेन देन के मसले हल होंगे। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, एजुकेशन के क्षेत्र में उम्मीदें अच्छी नजर आ रही, अच्छे परिणाम मिलेंगे। कैरियर में प्रयास सार्थक सिद्ध होंगे, नए प्रस्तावों पर चर्चा करने का मौका मिलेगा और लाभ भी मिलेगा। क्या करें? सामाजिक और मांगलिक कार्य को संपन्न करने का प्रयास करें। क्या ना करें? कार्य के लिए किसी के साथ धोखा ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग ऑरेंज, भाग्य आपके पक्ष में पचासी परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। आज श्रद्धानुसार गेहूं किसी गरीब निर्धन जरूरतमंद महिला को दान में देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कन्या राशि, दूसरे भाव में चंद्रमा, दूसरे भाव में चंद्रमा बृहस्पति और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय इस बात का संकेत दे रहा है कि काम बनेंगे, उठापटक परेशानी कष्टों में कमी आएगी, लेन देन के मसले ठीक रहे, कारोबार में बरकत होगी, बचत होगी।
भूमि भवन का लाभ मिलेगा। पारिवारिक सदस्यों के साथ बैठने का मौका मिलेगा और पारिवारिक संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी। घर परिवार की उलझन परेशानी में राहत महसूस करेंगे। कार्य सफलता के लिए जो परिश्रम करें उसके अनुकूल धन की प्राप्ति होगी। बस थोड़ा सा आय और व्यय को संतुलन बनाकर चलना होगा। विद्यार्थियों को तकनीकी क्षेत्र में, कला के क्षेत्र में, चिकित्सा के क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा। कैरियर के क्षेत्र की परेशानियों में कमी आएगी। क्या करें? स्वास्थ्य के प्रति सचेत रहें। क्या ना करें? नए वाहन और प्रॉपर्टी में आज पूंजी निवेश ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं कन्या राशि वालों। आज कंजकों को या किन्नर को या विधवा स्त्री को हरी वस्तुओं का दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन और बात करते हैं तुला राशि। लगन भाव में चंद्रमा, लगन भाव में चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण का समय उत्तम है। घर परिवार का सहयोग मन में प्रसन्नता प्रदान करेगा। कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, कार्य गुणवत्ता में बढ़ोतरी होगी और कार्य स्थल पर आपका वर्चस्व बढ़ेगा और आपको उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। कारोबार की नई रूपरेखा लाभप्रद साबित होगी, रुके हुए कार्य पूर्ण होंगे, भूमि और वाहन लेने का सपना पूरा होगा। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, आपको आज आपको कामकाज में उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। अधिकारी वर्ग का सहयोग मिलेगा, नए पुराने मित्रों से मिलने का सुअवसर होगा और कला, शास्त्रीय, चिकित्सा और तकनीकी क्षेत्र में सफलता अवश्य मिलेगी। क्या करें? कार्य संबंधी योजना गोपनीय बनाकर। क्या ना करें? अपनों का फायदा नहीं। शुभ अंक तीन, शुभ रंग आसमानी। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि वाला। श्रद्धानुसार शुद्ध देसी घी किसी मंदिर में दान दे या किसी गरीब निर्धन सुहागन स्त्री को दान देने देना शुभ शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि की। द्वादश भाव में चंद्रमा है और बारहवें भाव में चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय परेशानी का संकेत दे रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही कि परेशानी, तकलीफ, कष्ट है, सावधानी अपेक्षित है। व्यर्थ में किसी से उलझने का प्रयास नहीं। अपने कार्य क्षेत्र के प्रति सचेत रहना आवश्यक है। आप पर मानसिक तनाव हावी नहीं हो, इसके लिए भरसक आपको प्रयास करना पड़ेगा। अपने अहंकार और अत्यधिक आत्मविश्वास पर काबू रखना पड़ेगा। जल्दबाजी में निर्णय नहीं लेना, क्योंकि बनते हुए कार्य में रुकावट है और आर्थिक पक्ष हानि का संकेत दे रहा है। धन का अपव्यय, शारीरिक कष्ट भी डरा नहीं रहा हूं, सचेत कर रहा हूं। विद्यार्थियों के लिए ये आज का दिन परेशानी का सबब का संकेत है कि परेशानी है भाई, लापरवाही नहीं करें। क्या करें? विचारों में संतुलन लाए और विचारों का संतुलन बनाकर कामकाज में आगे बढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा। क्या ना करें? ऋण आदि का लेन देन ना करें। शुभ अंक छह, शुभ रंग सफेद। भाग्य आपके पक्ष में केवल 45 परसेंट ही लाभ का संकेत है वृश्चिक राशि वालों। प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत हनुमान जी के मंदिर में श्रद्धानुसार केसर अर्पित करें दान के रूप में। नमूना और बात करते हैं धनुराशि। ग्यारहवें भाव में चंद्रमा और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा बृहस्पति और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। आज का जो गोचर है वो आपके पक्ष में करवट ले रहा है। सितारे लाभ और सफलता का संकेत है।
समय शुभ फलों को देने में समर्थ है। स्वयं के निर्णय और स्वयं की काम करने की क्षमता कार्य संपन्न कराने में पूर्ण सहयोग करेगी और कार्य सफलता मिलेगी, वर्चस्व बढ़ेगा, मसले हल होंगे। व्यापार में लगाया गया रकम दुगना होकर लौटेगा। आशा अनुकूल उन्नति से मन प्रसन्न रहेगा। सुख के साधनों का विस्तार होगा और सुख और समृद्धि का उपभोग करने में आप सफल रहेंगे। आप विद्यार्थी हैं तो सफलता तो आज आपको मिलेगी, चाहे युवा और विद्यार्थी, कड़ी मेहनत कठिन परिश्रम का फल आपको मिलेगा, लेकिन शॉर्टकट से आपको बचना चाहिए। क्या करें? विरोधी से भी मित्रवत व्यवहार करें। क्या ना करें? पारिवारिक सदस्यों को निराश ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। धनराशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान श्री हरि विष्णु के मंदिर में पीले चंदन को अर्पण करना दान के रूप में शुभ रहेगा। वहां के जो पुजारी है उन्हें पीले चंदन का दान दीजिए। नमन। और बात करते हैं मकर राशि, दसम भाव में चंद्रमा। दसम भाव में चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। समय उत्तम है, भाग्य आपके पक्ष में करवट ले रहा है। चल और अचल संपत्ति की प्राप्ति होगी। कामकाज, नौकरी, व्यवसाय में जो विघ्न बाधा है, रुकावट है, उसमें कमी आएगी। नए कारोबारी संबंध बनेंगे। आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा। हर क्षेत्र में सफलता और अर्थ लाभ से सुख और समृद्धि बढ़ेगी। यात्रा सफल रहेगी। माता पिता का सुख और सहयोग बना रहेगा। विद्यार्थियों के लिए परिश्रम, मेहनत, संघर्ष की वजह से कार्य क्षेत्र में सफलता के अच्छे अवसर मिलेंगे। अनुकूल परिणाम की प्राप्ति से परिवार और समाज में, परिवार में सुयश में बढ़ोतरी होगी। क्या करें? कुछ भी खर्च करें, कुछ भी निवेश करें, योजनाबद्ध तरीके से करेंगे तो अच्छा रहेगा। क्या ना करें? अपनों के प्रति लापरवाही ना करें। शुभ अंक आठ, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। मकर राशि वालों, आज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सूर्य उदय से पूर्व किसी वयोवृद्ध व्यक्ति को सरसों का तेल दान देना बड़ा शुभ रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले नवम भाव में चंद्रमा का संचरण है और नवम भाव में चंद्रमा बृहस्पति और राहु के नक्षत्रों में संचरण करें। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही कि भाई नौकरी में, कारोबार में, व्यवसाय में, कामकाज में विवादों को टालने का प्रयास करें और समझौतावादी नीति अपनाएं। समझौतावादी नीति से कैरियर, कारोबार, नौकरी में अच्छे अवसर प्राप्त हो सकते। विवाद से बचने का प्रयास करें और विवाद है तो अर्थव्यवस्था डावाडोल है, इस बात का भी ध्यान रखें। आज थोड़ा सा पारिवारिक आवश्यकता और पारिवारिक सदस्यों की जरूरतों पर मेहनत करनी होगी, उन्हें उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति करनी होगी, क्योंकि पारिवारिक तालमेल भी बहुत जरूरी है। काम बनेगा, धन आएगा, लेन देन के मसले भी ठीक रहेंगे, बस थोड़ा सा तालमेल। विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई के हिसाब से आज का दिन बड़ा शुभ है और विद्यार्थियों को परिवार के साथ बैठने का मौका मिलेगा। उच्च शिक्षा के क्षेत्र में अध्ययन विद्यार्थियों को ये आज का दिन अच्छे परिणामों का संकेत दे रहा है। क्या करें? धन और समय का सदुपयोग करें। क्या ना करें? किसी लंबी योजना के लिए आज समझौता ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है। कुंभ राशि वालों, प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धानुसार तिल किसी सदाचारी ब्राह्मण को दान देने से सारे कष्ट मिटेंगे। नमन। और बात करते हैं मीन राशि की। अष्टम भाव में चंद्रमा, अष्टम भाव में चंद्रमा राहु और बृहस्पति के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही थंबा, घाई न को करा, जल्दबाजी न करा। आज थोड़े से शांति से, ठंडे दिमाग से सारे काम करना, क्योंकि समय प्रतिकूल है। व्यर्थ का दबाव रहेगा, व्यर्थ का तनाव रहेगा, व्यर्थ का व्यय का भार रहेगा, खर्चों का भार रहेगा। इसलिए शांत, एकदम सहज भाव से निर्णय लेंगे, सारी प्रतिकूल परिस्थितियां ठीक हो जाएगी, लेकिन सहजता बनाए रखना होगा। किसी नजदीकी रिश्तेदार से परेशानी आ सकती, कोई बड़ा काम रुक सकता है। दिल और दिमाग में तनाव का वातावरण रहेगा, धन की आवश्यकता महसूस करेंगे, धन की कमी है। तो सुबह से लेकर शाम तक गोचर ये करेंगे, सावधानी अपेक्षित। कुछ परेशानी का दौर है, चाहे विद्यार्थी हो चाहे युवा, परेशानियां आएगी। बाहर का व्यक्ति आपका फायदा उठा सकता है, वाद विवाद का सामना करना पड़ा, हल्की सी चूक मोटा नुकसान दे सकती है। प्रिवेंशन बेटर देन क्योर। क्या करें? वरिष्ठ अधिकारियों की सहमति से कार्य करें। क्या ना करें? ऋण, ऋण आदि का लेन देन न करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पक्ष में चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। मीन राशि वालों, आज प्रातःकाल नित्य कर्म में स्नान उपरांत भगवान श्री हरि विष्णु के मंदिर में जाकर जो पुजारी है उन्हें श्रद्धा अनुसार हल्दी का दान दीजिएगा, पीले कपड़े में बांध कर कष्ट और परेशानी से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल, नक्षत्र गणनाओं के आंकलन के आधार पर मेरा अनुभव। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, विनम्र भाव से हमेशा मेरा निवेदन रहा है कि कोई विवाद नहीं, कोई वाद विवाद नहीं, कोई तर्क नहीं, किसी तरह का कोई भ्रम नहीं। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। अब मैं आपके लिए सुंदर उपाय बताऊंगा। बहुत से मित्रों ने कहा सब बहुत मेहनत, बहुत परिश्रम, कष्ट उठाते हैं, लेकिन आर्थिक पक्ष बहुत कमजोर रहता है, क्या करें? यदि आपका आर्थिक पक्ष कमजोर है और आप लाभ लेना चाहते हो तो शुक्ल पक्ष से प्रथम शुक्रवार दिन उपाय प्रारंभ करें और लगातार इक्कीस शुक्रवार करें। किसी भी प्राण प्रतिष्ठित लक्ष्मी नारायण मंदिर में प्रदोष काल के समय नौ वर्ष की कम आयु की नौ कन्याओं को खीर के साथ मिश्री का भोजन कराएं। भोजन में खीर और मिश्री जरूर होना चाहिए और उपहार में लाल वस्त्र समर्पित करें। इस उपाय से शीघ्र आपका आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, करके देखिएगा। नमो नारायण। और बात करते हैं नुस्खों की। आ, रात में नहीं दिखाई देता, दिन में दिखाई देता, रात में दिखाई नहीं, यानी रतौंधी। हर रोज सुबह एक सेब जरूर खाइए। गर्मियों में सिरस के पत्तों का रस निकालकर एकदम हाइजीनिक करके एक दो बूंद आंखों में डालना शुभ माना गया। बहुत अद्भुत है ये, कुछ दिन करके देखिएगा, लाभ मिलेगा और परेशानी छुटकारा मिल जाएगा। सिरस की हरी छाल उतार के लाइए, पीस कर आम के रस में मिला दीजिए, आधा पक उस आधा कप उसमें कच्चा दूध मिलाइए और पी जाइए। रतौंधी की विकार काटने में अद्भुत है ये, पंद्रह दिन में लाभ मिल जाएगा। नमो नारायण। ये नुस्खे, ये उपाय, राशिफल, ये सब नक्षत्र गणनाओं के आधार पर मेरा अनुभव है, लादने का कोई स्वभाव नहीं। सेकंड ओपिनियन का अधिकार आप ही का है। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो, दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनि भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना। नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं।
हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं, ऐसा हृदय से आया। लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।